नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग देशमुक आप देख रहे हैं कच्चा चिथा गाजा पर इसराइल की बंबारी को लेकर रूस ने बहुत कड़ा रुख अक्तियार कर लिया गाजा पर इसरेल के बंबारी ने अब अमारिका और रूस को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया रूस ने कहा कि पश्यमेशिया का ये यूध अब बाखी इलाकों तक भड़क सकता है सवाल ये है कि क्या रूस अब ऐसी जंग की वॉर्निंग दे रहा है जिसमें इसरेल विश्वयूद का एपिसेंटर बन जाएगा एक तरफ गाजा में बंबारी चल रही है इसरेल का युद गाजा को पूरी तरह तबाह करने जा रहा है दूसरी तरफ इसरेल पर हमला करने के लिए लेबना, सीरिया और इरान की वाच तयार बैठी है और तीसरी तरफ अमेरिका की सेंटरल कमांड का बेड़ा इसरेल को बचाने के लिए भूमध्य सागर में पहुँच चुका है ये अमेरिका का सबसे खतरनाक बेड़ा माना जाता है USS Ford जोरप के आसपास तैनात रहकर उत्तरी अफ्रीका और पश्चिन एजिया में किसी भी वक्त बंबारी के लिए तयार रहता है अचानक इस एरक्राफ्ट में हरकत बढ़ गई है फाइटर एरक्राफ्ट लगातार लॉंच किया जा रहे हैं और इस पर तैनात स्पेशल पोर्स किसी भी वक्त ऑपरेशन के लिए लॉंच की जा सकती है गाजा में हालात बहुत नाजोग है इस्रैल दिन रात बंबारी कर रहा है सैक्मों लोगों की मौत हो चुकी है इस्रैल अब अपने ओपर हुए अटैक का बहुत बेदर्दी से बतला लेना चाहता है और यही वज़े है कि उसके बंब अब आम, नागरेक और हमास के बीच फर्क नहीं कर पा रहे हैं इस वक्त घाजा में जितनी भी इमारतें इसरैल की बंबारी में ढहती जा रही है वहां मलबे से बच्चों और बूढों की लाशे निकाली जा रही है ऐसी हर तस्वीर को देखकर फिलस्तीन का समर्थन करने वाले देशों में गुस्सा उबाल खा रहा है मरकज मालूमात फी वजारत तस्चहा इस्टिशाद 413 मौातिनन मिन हम 78 तफलन ववाहद और अरबईन सेड़ा बिल इदाफ़ा इला तस्जील 2300 जरीह सवाल है कि आगे क्या होगा तो इसका जवाब है जितनी मौत होगी गुस्सा दोनों तरफ उतना बढ़ता जाएगा पहले ही पूरी दुनिया में कोहराम मचा हुआ है दुनिया भर में गाजा को बचाने के लिए प्रदर्शन हो रहे हैं यह बगदाद है और यहां लोग हजारों की दादाद में सड़कों पर निकल कर प्रदर्शन कर रहे हैं इसरेल के साथ साथ अमेरिका के खिलाब बेनारे बाजी हो रही है इरान के साथ साथ लबनन में भी घाजा के लिए समर्तन तेज हो गया है बेरूत में फिलस्तीन और फिलस्तीन और हेजबला का जंडा लेकर लोग साथ को पर उता रहे हैं कर दो लेकिन हालात तो इस्रेयल की अंदर भी बहुत नाजोग है सैक्नों लाशे उठाने के बाद इस्रेयल अब आर पार करना चाहता है और उसका टार्गेट है घाजा और वहाँ पर मौजूद हमास के अड़े लेकिन इस्रेयल को तीन तरब से बहुत बड़े युद्ध की धंकी आ चुकी है लेटनम की मिलीशिया हेजबुला ने कहा है कि वो इस्रेयल पर हमले के लिए तयार है एराक में एरान के समर्थन वाला मिलीशिया भी इस्रेयल को वार्निंग दे चुका है सीरिया ने अंजाम भुगतने को कहा है तो वहीं मिस्र से लेकर सौधी अरब और कतर से लेकर तुर्की था घाजा को बचाने के लिए बहां की सरकारों पर दबाव बढ़ने लगा है ऐसे में बाइडन ने नेतनियाहू को फोन करके कहा है इसके बाद अमेरिका का सबसे बड़ा बेड़ा पूर्वी भूमत दे सागर की तरफ रवाना कर दिया गया अमेरिका का ये बेड़ा अपने आप में किसी बड़ी नौसेना के बराबर है और इससे निपटना कई देशों के लिए मुश्किल हो जाएगा यही मेसेज देने के लिए अमेरिका ने अपने सबसे बड़ी फायर पावर इस्राइल के करीब टैनात करने का फैसला किया फोर्ट क्लास के करियर के साथ इस बेड़े की ताकत बहुत जबरदस्त है जिसमें तिकोन देरगा क्लास का मिसाइल प्रूसर है इसमें आरलेक बर्क क्लास के चार मिसाइल डिस्ट्रॉयर है ऐसे बेड़े के साथ रसक के लिए सपलाई शिप भी रहते हैं साथ में पानी के अंदर दुश्मन को रोकने के लिए एक परमाणू पंडुब्धी भी रहती है। कोई दुश्मन नहीं चाहेगा कि उसके सामने ऐसी चुनौती खड़ी हो जाए। यही भरोसा अमेरिका अब इसरेल को दिलाना चाहता है। कि समंदर से उपरेशन चला कर अमेरिका सीरिया पर भी बंबारी कर सकता है। लेबनन के बॉर्डर को भी सेनिटाइज कर सकता है। इस वक्त ये केरियर इसरेल के खाजा के पश्चिम में भूमत दिसागर में तैनात रहेगा। और वहीं से उपरेशन चलाएगा। उसकी रेंज में लेबनन भी होगा, सीरिया भी होगा, तुर्की भी होगा और मिस्र के आसपास का इलाखा भी होगा। यहीं से ये इसरेल के एर स्पेस को सुरक्षित रखेगा और हमला भी कर सकता है। ये सब आपरेशन अमेरिका के फोर्ड क्लास का करियर और उसके बीड़े में मौझूद बड़े बड़े डिस्ट्रॉयर पूरा कर सकते हैं ऐसा अमेरिका पहले इराक में कर चुका है उसने अफगानिस्तान में करके दिखाया है और इरान को भी वो लगातार धमकी देता रहा है इस्रैल के लिए भी जिराल फोर्ड करियर को भीजना एक बड़ा युद्ध छेट सकता है दुनिया के सबसे बड़े एरक्राफ्ट क्यारियर की यह किसी और देश के पास नहीं बलकि खुद अमारिका के पास है जिसकी वज़े से जो अमेरिकी दुश्मन है वो लगातार धर्राते रहते हैं अमारिका का फोर्ड क्लास क्यारियर दुनिया का सबसे बड़ा एरक्राफ्ट क्यारियर है और इसे CVN 78 भी कहते हैं और यह क्यारियर एक लाग टन का डिस्प्लेस्मेंट पैदा करता है भारत का एरक्राफ्ट क्यारियर आइनस विकरांथ इससे आधे से भी कम वज़न का है तो देखिए कितना वज़न इसमें है यहाँ पर एक लाग टन का कम से कम यह है USS Gerald Ford की बात हम यह आपर कर रहे हैं और यह एक्राफ्ट कैरियर नुकलियर पावर से चलता है यानि इसकी रेंज अनलिमिटेड है और यह दुनिया में कहीं भी पहुँच सकता है यानि कोई भी को ना हो वहाँ पर इसको आराम से आसानी से पहुँचाया जा सकता है क्योंकि नुकलियर पार काई इस्तमाल करता है और यह एक्राफ्ट कैरियर 56 किलो मीटर प्रदी घंटे की रफटार से समंदर में चल सकता है यह एक कैरियर की बहुत अच्छी रफटार कही जाएगी बहुत बढ़िया रफटार मानी जाएगी यानि कहीं पर भी यह 56 किलो मीटर प्रदी घंटे की रफटार से आसानी से पहुंच सकता है और इस कैरियर पर करीब 3,009 सैनिक तैनात किये जा सकते है यानि कि दुश्मनों के लिए भी यह एक बड़ा टार्गेट बन सकता है और अगर आगे की बात की जाए जो टेकनलोजी का इस्तमाल इसमें किया जा रहा है इस एरकराफट कैरियर पर 90 विमान और हेलिकॉप्टर तैनात यहाँ पर किये जा सकते है यानि कि जो सैनिक है उनको तो यहाँ पर तैनात किया ही जा सकता है इसके लावा 90 विमान और इसके अंदर हेलिकॉप्टर भी तैनाद किये जा सकते हैं और इनमें 75 तो सिर्फ लडाकू विमान है और अभी इस एरक्राफ्ट कैरियर पर सुपर हॉर्नेट विमान तैनाद है बाके ठिकानों के आज पास फाइटर जेट तैनाती बढ़ाने का फैसला किया है ताकि इसराइल पर कोई हवाई हमला न कर सके इसके लिए अमेरिका ने पूरा जोर लगा दिया है और इसराइल के हवाई अड़े पहले से ही एक्टिव है अमेरिका के वायू सेना से इसराइल को अब एक नई ताकत मिलेगी इसके लिए A-10 थंडर बोल्ट विमान भी है जो नीचे ओड़ते हुए टैंकों के पूरे के पूरे दस्तों को खत्म कर सकता है इस विमान को फ्लाइं टैंक भी कहते हैं इस पर छोटे हत्यारों की गोलीबारी का फर्क नहीं पड़ता इसके अलाबा अमेरिका के F-15 से लेकर F-16 लड़ा को विमान भी है लेकिन असली ताकत जो अमेरिका ने इसराइल को बचाने के लिए उतारी है वो है F-35 फाइटर जेट ये वो फाइटर जेट है जो इसराइल के पास भी है लेकिन अभी उनकी तादाद सिर्फ 40 है लेहाजा मल्टी फ्रंट के लिए इसराइल की वायुसीना को ऐसे बहुत से विमानों की जरूरत पड़ सकती है जिसकी भरपाई अमेरिका की मदद से पूरी होगी F-35 का करीब रहना इसराइल के दुश्मनों को दूर रखने में मदद जरूर करेगा ये आपके सामने दुनिया का सबसे खतरनाक, सबसे डेंजरस फाइटर जेट F-35 है ये फिफ्स जनरेशन मल्टी रोल कॉमबैक्ट एरक्राफ भी है इस एक लड़ा को विमान की कीमत 1000 करोड रुपए के करीब है ये अमारिका का सबसे महंगा फाइटर प्लेइन है ये एक स्टेल्थ फाइटर जेट है जिसका साफ तोर पर मतलब हुआ ये कि रेडार इसे ट्राक नहीं कर पाएगा जो रेडार की पकड़ में नहीं आएगा और इसकी बॉड़ी पर एक खास किसम की कोटिंग होती है जो कि रेडार तरंगों को एब्सॉब कर लेता है और इसके लावा इस फाइटर जेट का रेडार, एवियोनिक्स और सभी सेंसर जो है वो बहुत मजबूत होते हैं और इसी वज़े से ये दूर से खत्रे को सेंस कर लेता है लेकिन इसके लावा इसकी क्या खासियत है पाइलेट का हेलमेट भी बहुत खास होता है जिसकी कीमत 3 करोड रुपए होती है ये कॉक्पिट है और कॉक्पिट में पाइलेट जब बैठता है तो एक खास तरह का हेलमेट लगाता है जिस हेलमेट की कीमत 3 करोड रुपए के आस-पास होती है इसरेल ने गाजा पटी को चंदूर की भटी में बदल दिया है इस वक्त भी गाजा पर स्ट्राइक हो रही है और अपनी टेंक आर्मी को आगे बढ़ाने से पहले इसरेल पूरी तरह हमास के बेस को खत्म करने में जुट गया लेकिन सच ये भी है कि गाजा में बंबारी से आम लोगों की जान जा रही है जिसमें बच्चों की तादार बहुत ज्यादा है गाजा पट्टी को इसरेल ने आग की भट्टी बना दिया है पिछले 48 घंटे से लगातार गाजा पट्टी पर इसरेल के लड़ा को विमान बंबर्सा रहे हैं गाजा पट्टी के अंदर से लगातार धुआ और आग उड़ती देखी जा रही है एक तरफ इसरेल ने अपने मरकावा टैंकों को गाजा की तरफ रवाना कर दिया है और तूसरी तरफ दे टाइमस ओफ इसरेल अखबार के मताबिक गाजा पट्टी पर इसरेल के लड़ा को विमानों ने 800 ठिकानों पर बंबार्डिक की है इन हमलों के बाद पूरी गाजा पट्टी के अंदर चीफ पुकार मची होई है जो खबरें गाजा पट्टी के अंदर से आ रही है वो दिल दहला देने वाली है गाजा पट्टी से आए वीडियो ये दिखा रहे है कि वहाँ पर बड़े पैमाने पर लोग मारे जा रहे है हमास की सरकार का दावा है कि गाजा पट्टी के अंदर बच्चों की मौत भी हो रही है इस पूरे इलाके में जनासे पर जनासे निकल रहे हैं लोगों के पास वक्त ही नहीं है सोचने का कि वो आखिर करें तो क्या करें क्योंकि एक धमाका होता है इमारत किरती है और फिर भगदर के साथ ही रेस्क्यो आपरेशन शुरू हो जाता है और फिर जनासे उटने लगते हैं पूरे घाजा के अंदर इस वक्त यही मनजर नजर आ रहा है यह इसरैल के अंदर गुस्सा है जो घाजा पट्टी के लोगों पर कहर बनकर तूट रहा है घाजा पट्टी में लगबग 20 लाक लोग रहते हैं लेकिन इसरैल पर हमास का हमला इतना कूर और भयान कर था कि इसरैल के अंदर गुस्से की लहर दॉल गए जिस तरह हमास ने हमला करके इसरैल के निहत्थे नागरिकों को भून डाला और महिलाओं, बुजर्गों और इसरैल के सैनिकों को कैद कर घाजा पट्टी ले गए अब इसरैल ने भी बेरहम हमला लेना शुरू कर दिया है बैन्यमिन नेतनियाहू खुद इस पूरे हमले का नेत्रित तो कर रहे है रविवार के दिन नेतनियाहू की दो तज़वीरें सामने आई हैं जिसमें ये नजर आया कि नेतनियाहू इसरैल की एरफोर्स के दफ्तर के अंदर मौजूद है और घाजा पट्टी के अंदर हो रही बंबार्डिंग पर पूरी नजर और निगाह रखे हुए है घाजा पट्टी के अंदर अब मानवा धिकारों का उलंगन बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है लेकिन इसरैल डेफेंस पोर्स पहले ही ये कह चुकी है कि ये जंग हमास ने शुरू की है इसलिए घाजा के अंदर गिर रही हर लाशों का जिम्मेदार हमास से इसरेल के प्रधान मंत्री ब्यन्यमिन नेतन्याहू राजश्री के नाम सम्मोधन के वक्त पहले ही ये कह चुके थे कि अब घाजा पट्टी के लोग कहीं और चले जाएं क्योंकि वो हमास के आखरी आतंकी को तलाश करेंगे इसके लिए चाहे जो भी करना पड़े מה שקרה היום לא נראה בישראל ואני אדאג שזה לא יקרה יותר הממשלה כולה מתייצבת מאחורי ההחלטה הזאת צהל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס נקה בהם עד חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שם הוללו למדינת ישראל ולאזרחיה लेकिन जहाँ पर 20 लाग की घनी आबादी हो और जो जगे पूरी तरह से नाकाबंदी में घिरी हो जहाँ से बाहर निकलने के भी सिर्फ दो दरवाजी हो और वो भी टोल गेट जैसे ऐसे दुनिया के बड़े क्याद खाने से निकल कर भाग पाना कोई हसी खेल नहीं है दुनिया गाजा पट्टी को एक खुली हवा वाला कैद खाना कहती है गाजा पट्टी सिनाई प्राइद्वीव के उत्तर पूरों में भूमध्य सागर के साथ 363 वर किलोमीटर में फैला हुआ अक्षत रहे गाजा पट्टी का वो बॉडर जो इस्रेल से मिलता है वो बॉर वो वायर और इलेक्ट्रोनिक सर्विलांस के जरिये सुरक्षत एक अभेद्य सीमा की तरह नजर आता है गाजा से बाहर निकलने के लिए दो गेट है पहला गेट इस्रेल की तरह खुलता है और गाजा का दूसरा गेट एजिप्ट के सिनाई प्रायद्वीब की तरह खुलता है जहां पर इस्रेल का नियन प्रणजादा है और एजिप्ट का खम मैं इस वक्त इस्रेल में मौजूद हूँ और इस्रेल के आर्थिक राजधानी तेल अवीब से गाजा पट्टी 90 किलोमीटर की दूरी पर है गाजा पट्टी सेही हमास की तरब से इस्रेल पर रॉकेट्स और मिसाइल दागे गए गाजा पट्टी दुनिया के सबसे घणी इनसानी आबादी वाले इलाकों में से एक है जहां सिर्फ एक किलोमीटर के दारे में साढ़े पाँच हजार लोग रहते हैं यहां पर बिचली, पानी और खाने पीने के सामान की सप्लाई इन्हीं गेट से होती है लेकिन अब इस्राइल के लीडिंग न्यूज वेबसाइट दे टाइमस आफ इस्राइल ने ये कहा है कि इस्राइल के उर्जा मंत्री ने आदेश दिया है कि गाजा के अंदर पानी, बिचली, इंधर और खाने पीने की सप्लाई को काट दिया जाए ऐसी स्थिती में यहां रहने वाले 20 लाख लोगों के लिए जीवन का बहुत संकट हो जाएगा अगर देखा जाए तो इस्राइल ने गाजा के 20 लाख लोगों को नाकबंदी करके घेद लिया है अनुमान है कि घाजा के अंदर 14,44,000 लोग शर्मार्थी कैंप्स में रहते हैं संयोक्त राश्री के मताबे घाजा की 65 प्रतिशत से अधिक आबादी गरीबी रेखा के नीचे रहती है घाजा में 50 प्रतिशत लोगों के उम्र 19 साल से कम है घाजा की 3-4 थाई भूमी खेती यो क्या है 16 साल की नाकेबंदी की वज़े से घाजा के अंदर बेरोजगारी के दर 40 प्रतिशत तक है घाजा के अंदर रहने वाले फिलिस्तीनियों का दस्वा हिस्सा सामानने बरिस्थितियों में छोटी मोटी नौक्रियां करने के लिए हर दिन इस्रैल की यात्रा करता है जहां उन्हें रात भर रुकने की अनुमती नहीं है 1948 में इस्रैल के निर्मान के बाद अगले दो दस्कों तक काजा पट्टी पर मिस्ट का कपजा रहा अपने नियंत्रन के दोरान इस्रैल ने गाजा पट्टी के अंदर भी 21 यहूदी बस्तियों का निर्मान किया था लेकिन साल 2005 में अंतराश्वी और घरेलू दबाओ के तहल इस्रैल ने गाजा से लगबद 9000 इस्रैली निवासियों और अपनी आर्मी को गाजा पट्टी से वापिस बुला लिया था जिससे इस इस इलाके पर फिलिस्तीन का राज हो गया लेकिन धीरे धीरे ये पूरा इलाका हमास का गड़ बन गया हमास ने अब इस्रैल पर बहुत प्रूर हमला किया है जिसके बाद यहां इस्रैल के हमलों में बड़ी संक्या में फिलिस्तीनी भी मारे जा रही है जिससे विलिस्डियरे चाबान झाला कईा अरजो में बजीरे तफ़्य में इस्रैल फिलिस्तीनी ।-2-4-4-1-2-2-9-3-2-4day 240 सेड़ा कमा रसदा मर्कजल मालूमात फी वजारत अस्चह अल इन्तिहाकात अल इस्राइलिया भी हक्क आवाईलिना दरसल इस्राइल गाजा पर एतने भीशन हवाई हमले इसलिए कर रहा है क्योंकि वो पूरी तरह से हमास की खत्म करना चाहता है क्योंकि अगर इस्राइल गाजा के अंदर अपने टैंक ले जाता है तो फिर ये जरूरी है कि अपने टैंकों को बचाने के लिए पहले गाजा पट्टी के सारे हमास के ठिकाने नश्ट किये जाए क्योंकि हमास के पास एंटी टैंक मिसाइल भी हो सकते हैं जिसकी वज़े से इसरायल के टैंकों को बड़ा खत्रा भी हो सकता है